नमस्कार मित्रों, मैं अनिल कुमार आपके अपने YouTube channel Exam Pass Kare में आपका हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मित्रों, हमने हरियाणा जीके की नई सीरीज शुरू कर रखी है। इसके तहत हमने तीन क्लासेस डाल दी है। आशा करता हूं वो क्लास आपको अच्छी लगी होगी, आपने अच्छे से देख ली होगी, क्योंकि आने वाले सीईटी एग्जाम्स के लिए हरियाणा जीके बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। इसके 20 से 25 क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, तो इसको हल्के में मत लीजिएगा, पूरा अपना फोकस रखिएगा एग्जाम पे और अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा, साथ ही साथ बुक से भी प्रैक्टिस करते रहिए। तो हमने पिछली वीडियोस के अंदर प्राचीन हरियाणा का जिक्र किया था। आशा करता हूं वो वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी और आपने अध्ययन अच्छे से किया होगा। हमने प्राचीन हरियाणा के जो है महत्वपूर्ण तथ्य डिस्कस कर लिए थे। आज से हम जो है वो शुरू कर रहे हैं मध्यकालीन हरियाणा। मध्यकालीन हरियाणा, मध्यकालीन हरियाणा में सबसे पहले बात आती है 1009 ईस्वी की। 1009 ईस्वी में 1009 ईस्वी में महमूद गजनवी ने थानेसर पर हमला बोल दिया। पॉइंट याद रखना, 1009 ईस्वी में महमूद गजनवी ने थानेसर पर हमला बोल दिया। किस पे हमला बोल दिया? थानेसर पर हमला बोल दिया। इस समय थानेसर का राजा कौन था? इस समय थानेसर का राजा था वो था जयपाल। थानेसर का राजा कौन था? जयपाल था। हमला तो बोल दिया गजनवी ने, लेकिन जयपाल बोलिया हरियाणवी है, दबिया को न्या कर दे। यानी जयपाल दबिया नहीं, और यहां पर जो है मोहम्मद गजनवी की हार हो जाती है और मोहम्मद गजनवी वापिस अपने देश अफगानिस्तान चला जाता है। उस समय भारत का हिस्सा था अफगानिस्तान। उसके बाद जो है गजनवी हार हुर के अपने देश लौटने के बाद यहाँ पे वहां के लोग इसकी काफी बेइज्जती करते हैं और इसको उकसाते हैं एक बार फिर से। तो वो बात आती है 1014 ईस्वी की। 1014 ईस्वी में मोहम्मद गजनवी एक बार फिर से इंडिया आता है और जयपाल पर हमला बोल देता है। किस पे हमला बोल देता है? जयपाल पर हमला बोल देता है। जयपाल पर हमला बोलने के बाद जो है वो जयपाल इस हमले पर, इस हमले में पराजित हो जाता है। यानी 1014 में जयपाल की हार हो जाती है। और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एक बार प्रश्न पूछ चुका है कि मोहम्मद गजनवी ने थानेसर पर पुनः हमला कब किया?
मोहम्मद गजनवी ने थानेसर पर पुनः हमला कब किया? तो आपका उत्तर क्या रहना चाहिए? आपका उत्तर रहना चाहिए 1014 ईस्वी में। बात समझ में आ गई होगी आशा करता हूं, याद रख लोगे। दो पॉइंट डिस्कस करे हैं, 1009 ईस्वी और 1014 ईस्वी। आप इस सीरीज में जो है महत्वपूर्ण तथ्य जो हरियाणा जीके के वो जो एग्जाम से रिलेटेड जो आने वाले एग्जाम से पूछे जा सकते हैं या पूछे जा चुके हैं, वो जो तथ्य हैं वो डिस्कस कर रहे हैं। साथ ही साथ कॉपी पेन से नोट्स अपने बनाते रहिए और आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं, विश्वास है कि मैं जो पढ़ा रहा हूं आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, दो पॉइंट डिस्कस करे हैं, 1009 और 1014 ईस्वी। मोहम्मद गजनवी ने थानेसर पर हमला बोल दिया। ठीक है, थानेसर का शासक उस समय जयपाल था। 1009 में तो जयपाल जीत गया, लेकिन 1014 ईस्वी आते आते इसने जयपाल के फिल्टर पाड़ दिए। ठीक है, यानी जयपाल की हार हो जाती है इसमें। अब जो है मोहम्मद गजनवी का मेन मुद्दा क्या था, यानी उत्तर भारत पर हमला करने का मेन मकसद क्या था? इसका जो मेन मकसद है ना वो क्या था, कई बार पेपरों में पूछा जा चुका है, धन लूटना था। क्या था? धन लूटना। इसने थानेसर जो अपना हरियाणा है उस समय का, इसको जो है एक रास्ते के रूप में प्रयोग किया भी। ये जो इंडिया में जो जहां से इसने प्रवेश किया थानेसर होते हुए, इसने पूरे उत्तर भारत में जो है पूरी तबाही मचाई। और आपा जो हरियाणा जीके की बात कर रहे हैं तो आपा जो हरियाणा के जो पार्ट्स इसमें आते हैं उसका डिस्कस कर रहे हैं। यानी थानेसर से इसने क्या किया, धन को लूटा। एक महत्वपूर्ण तथ्य और है इसका, वो क्या है कि इसने चक्कर स्वामी की मूर्ति को भी तोड़ दिया। चक्कर स्वामी की मूर्ति को तोड़ के अपने साथ ले गया। ठीक है, और आज काफी धन लूटा इसने, सोना चांदी लोगों के बोरिए बिस्तर जो है उठा ले गया अपने साथ। ठीक है, इतनी बात तो रही मोहम्मद गजनवी की, आशा करता हूं याद रख लोगे। इसके बाद जो है वो बात आती है 1014 ईस्वी की, सॉरी 1037 ईस्वी की। 1037 ईस्वी में क्या किया कि इसका पोता था, पोते का क्या नाम था, मसूद। क्या नाम था? मसूद। मसूद ने भी सोचा भी थारा दादा भी इतना धन वहां से लूट लिया तो वहां पे तो काफी धन है, मैं भी लूट लिया। मसूद जो है 1037 ईस्वी में आता है। कहां पे आता है? ये अपने उत्तर भारत में प्रवेश करता है और उसने कहां पर अपना आक्रमण किया, हांसी पर आक्रमण कर दिया। ठीक है, हांसी पर आक्रमण करने के बाद जो हांसी का राजा था वो कौन था यहां पर? कुमारपाल देव। हांसी का शासक कौन था? कुमारपाल देव। कौन था? कुमारपाल देव। कुमारपाल पर, कुमारपाल देव पर आक्रमण कर दिया और कुमारपाल देव जो है इस आक्रमण में हार जाता है। क्या हो जाती है इसकी? पराजित हो जाता है ये।
और कुमारपाल देव के पराजित होने के बाद थानेसर के साथ साथ अपना जो ये हांसी का हिस्सा भी था, यानी लगभग हरियाणा पे इनका राज हो जाता है। ठीक है, जो मसूद है अपने जो मंसूबे में है कामयाब हो जाता है। इसके बाद जो है आप बात करते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण डेट एक हजार तिरालीस की, एक हजार तिरालीस ईस्वी की। एक हजार तिरतालीस ईस्वी में, एक हजार तिरतालीस ईस्वी में क्या है, मदूद का बेटा आता है मदूद, सॉरी मसूद का बेटा आता है मदूद। कौन आता है? मसूद का पुत्र मदूद। मदूद आता है और मदूद ने जो है वो आक्रमण किया कहां पर? तोमर शासकों पर। तोमर शासकों पर आक्रमण किया और तोमर शासकों को ये हरा देता है। क्या कर देता है? हरा देता है। लेकिन जस्ट बाद जो है वो तोमर शासक इस पे दोबारा से आक्रमण करते हैं और उस समय तोमर शासक का क्या नाम था? कुमारदेव सिंह। कुमारदेव सिंह जो है वो इसको दोबारा से पराजित कर देते हैं। ठीक है, यानी यहां से इसका खात्मा हो गया। उसके बाद जो एक महत्वपूर्ण डेट आती है एक हजार इक्यावन से एक हजार इक्यासी तक। इस दौरान जो है वो किसका राज रहा? अगनपाल द्वितीय का। इस दौरान एक हजार इक्यावन से एक हजार इक्यासी तक अपने हरियाणा पर अगनपाल सेकंड का राज रहा। ठीक है, ये बात याद रख लोगे आशा करता हूं। एक हजार तैतालीस ईस्वी में मदूद के पुत्र, सॉरी मसूद के पुत्र मदूद ने हमला किया। ठीक है, इसकी जीत होती है, लेकिन थोड़े से समय के बाद जो है कुमारदेव सिंह ने इस पे हमला कर देता है। ठीक है, और तोमर शासकों की यहाँ जीत हो जाती है। और इसके बाद जो है एक हजार इक्यावन से एक हजार इक्यासी तक अगनपाल द्वितीय जो है यहाँ का राजा रहता है। यहां तक तो मामला ठीक ठाक चला। उसके बाद जो है एक हजार इक्यासी में, एक हजार इक्यासी में यहाँ का शासक बना तेजपाल। तेजपाल शासक बनता है। ठीक है, और इसका पता जो है वहां अफगानिस्तान में बैठे इब्राहिम को पता लग जाता है। किसको पता लगता है? इब्राहिम को। और इब्राहिम जो है अपना सारा सिस्टम लेके तेजपाल पर हमला करने के लिए अपने हरियाणा में पहुंच जाता है, लेकिन इसको यहां पर कोई ज्यादा कामयाबी नहीं मिलती है, इसकी यहां पर हार हो जाती है। इसके बाद जो है एक महत्वपूर्ण डेट आती है ग्यारह सौ इक्यावन की। क्या आती है? ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी की। ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी तक जो है वो क्या होता है, विग्रह राज विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ ने क्या किया कि हांसी और दिल्ली पे लगभग अपना अधिकार जमा लिया। किस पे? हांसी व दिल्ली पर। हांसी व दिल्ली पर अपना अधिकार जमा लिया। और इनके बाद जो है एक महत्वपूर्ण जो नाम आता है वो आता है पृथ्वीराज चौहान तृतीय का। किसका आता है? पृथ्वीराज चौहान तृतीय का। इसने जो है वो अपना आक्रमण कर कर आके तोमर वंश का पूरी तरह से खात्मा कर देता और एक छत्र हरियाणा पर चौहानों का राज हो जाता है। पृथ्वीराज चौहान ने क्या किया? तोमर वंश को समाप्त कर दिया। तोमर वंश समाप्त हो गया और एक छत्र अपने पूरे हरियाणा के आसपास के क्षेत्रों में चौहानों का राज हो जाता है। इसके बाद बात करते हैं आप आगे की। आगे क्या होता है, एक हजार इक्यानवे तक सब कुछ ठीक ठाक चलता है। और जो अब करवाऊंगा वो बहुत ही महत्वपूर्ण दो युद्ध होंगे उसमें, जो आपको याद रखने अच्छे से, आशा करता हूं आप याद रख पाओगे। एक सॉरी ग्यारह सौ इक्यानवे तक सब मामला ठीक ठाक चलता है, ग्यारह सौ इक्यानवे तक सब ठीक ठाक चलता है, लेकिन अफगानिस्तान में बैठे गोरी को पता नहीं क्या सोचती है, वो यहां पर आ, आके पृथ्वीराज तृतीय पर आक्रमण कर देता है। गोरी ने क्या किया? आक्रमण कर दिया। किस पे किया? पृथ्वीराज तृतीय पर। आक्रमण करने की जो जगह है, युद्ध की जो जगह है, वो कौन सी थी? आज का तरावड़ी, उस टाइम का तराइन। क्या? तराइन। करनाल के पास एक जगह है जिसको आज तरावड़ी बोलते हैं। यहां पर जो है वो युद्ध हुआ। किसके किसके बीच युद्ध हुआ? पृथ्वीराज तृतीय और गोरी के बीच। ठीक है, इसमें जो है पृथ्वीराज तृतीय का साथ किसने दिया? इसमें जो है साथ दिया हांसी के गोविंद राय ने। किसने साथ दिया? उस समय के हांसी के शासक गोविंद राय ने। गोविंद राय ने जो है साथ दिया। इन दोनों की सेना इकट्ठी लड़ी। किसके साथ? गोरी के साथ। और इस युद्ध में जो है वो गोरी की हार हो जाती है। क्या हो जाती है? गोरी पराजित हो जाता है। गोरी पराजित हो जाता है। और एक सबसे बड़ी गलती जो है यहाँ पर इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान तृतीय की क्या रही कि ये गोरी को बिना मारे इसको बख्श देता है, कहता है तू चला जा।
उसके बाद जो है गौरी अपना बोरिया बिस्तर बांध के यहां से निकल जाता है, ठीक है। उसके बाद बात आती है ग्यारह सौ बानवे ईस्वी की। गौरी जो है पूरे उबाड़ में ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में वापिस आता है और एक बार फिर से पृथ्वीराज तृतीय को ललकारता है और इस बार पृथ्वीराज तृतीय के फिल्टर पाड़ देता है ये, और इस युद्ध में गौरी जो है वो विजेता हो जाता है। गौरी विजेता हो जाता है तराइन के दूसरे युद्ध में। ग्यारह सौ इक्यानवे में जो युद्ध हुआ उसको बोलते हैं तराइन का पहला युद्ध। आशा करता हूं बात समझ में आई हुई, दोबारा रिपीट कर देता हूं। ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी पृथ्वीराज चौहान को ललकारता है युद्ध के लिए, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान का साथ किसने दिया? हांसी के शासक गोविंद राय ने। बात महत्वपूर्ण याद रख लेना। इस युद्ध में जो है वो युद्ध कहाँ पे होता है? तराइन, जो आज का तरावड़ी है, कहाँ पे पड़ता है? ये कुरुक्षेत्र के आसपास का उस समय इलाका था, आज करनाल में पड़ता है। और गौरी जो है वो पराजित हो जाता है। इस युद्ध की सबसे बड़ी गलती क्या रही कि पृथ्वीराज चौहान जो है वो गौरी को बख्श देता है, इसमें मारता नहीं है। अगर मार देता तो ये दूसरा युद्ध भी नहीं होता, इतना बड़ा सिस्टम भी नहीं फैलता। उसके बाद ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन का दूसरा जिसको बोला जाता है, उस बार इस बार फिर से गौरी आता है और पृथ्वीराज चौहान पर हमला बोल देता है और इस युद्ध में जो है पृथ्वीराज चौहान हार जाता है बुरे तरीके से और गौरी विजेता हो जाता है। इस युद्ध में विजेता होने के बाद जो है गौरी की सेना हांसी की तरफ बढ़ जाती है। कहाँ बढ़ जाती है? हांसी की तरफ बढ़ जाती है। और हांसी में जो है इसने क्या किया, जटवा नामक एक राजा था, इसको भी हरा दिया, ठीक है। इसको हराने के बाद हांसी पर भी कब्जा हो गया और इसके बाद जो है इसका काफिला हांसी से कहाँ निकल जाता है? रेवाड़ी की ओर निकल जाता है। और उस समय रेवाड़ी का राजा कौन था? उस समय रेवाड़ी का राजा था तेजपाल। तेजपाल जो है इस उस समय रेवाड़ी का राजा था। और गौरी के सेनापति का क्या नाम था? इब्राहिम था। इब्राहिम को जो है वो तेजपाल मार देता है। इब्राहिम को कौन मार देता है? रेवाड़ी का राजा तेजपाल। इसके बाद जो है गौरी की सेना का नया सेनापति नियुक्त किया जाता है, उसका नाम क्या होता है? कुतुबुद्दीन ऐबक। इसका आप जिक्र अगली वीडियो में अच्छे से करेंगे। कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने बुरी तरीके से तेजपाल को हरा देता है और तेजपाल की मृत्यु हो जाती है और अंततः इस पूरे हरियाणा के क्षेत्र में तुर्कों का राज स्थापित हो जाता है। और इस प्रकार से जो है आप अगली वीडियो में हरियाणा का सल्तनत काल पढ़ेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आने वाली वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।